Hello everyone, Connectify Gossip में आप सभी का है मोस्ट वेलकम. भारतीय सिनेमा दूर से जिस तरह से ग्लैमरस और एकता वाला क्षेत्र नजर आता है, हकीकत में ये बिल्कुल उल्टा है। जो हम बड़े पर्दे पर देखते हैं कि सभी अभिनेता और अभिनेत्रियां एक दूसरे से मिलजुल कर रहते हैं, एक दूसरे के साथ दोस्त हैं, असल जिंदगी में ऐसा कुछ नहीं है। वो बड़े पर्दे पर बस अपना किरदार निभाते हैं। भारतीय सिनेमा में जितना प्यार है उससे कई ज़्यादा नफरत है। आज हम आपको इस वीडियो में कुछ ऐसी अभिनेत्रियों के बारे में बताएंगे जो एक दूसरे से बेहद नफरत करती है। शायद ही आपको पता होगा कि बॉलीवुड में कुछ ऐसे सेलिब्रिटीज भी हैं जो किसी ना किसी कारण से एक दूसरे के दुश्मन बन गए हैं, जो कि एक दूसरे के सामने आना तक पसंद नहीं करते हैं। पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। नंबर एक, kareena kapoor और priyanka chopra। बॉलीवुड की मशहूर अभिनेत्री priyanka chopra और kareena kapoor एक दूसरे को देखना तक पसंद नहीं करती। अगर किसी फंक्शन में दोनों को आना हो तो वो कभी भी एक साथ उस फंक्शन में मौजूद नहीं रहती। एक ज़माने में ये दोनों बहुत अच्छी दोस्त थी, लेकिन आज के समय में ये दोनों नामी एक्ट्रेस एक दूसरे की दुश्मन बन गई हैं। खबरों के मुताबिक एक बार कॉफी विद करण के सेट पर जब करीना ने प्रियंका से ये पूछा था कि उन्होंने अपना एक्सेंट कहाँ से पाया है, तो इसके जवाब में प्रियंका ने कहा था कि जहाँ से उनके बॉयफ्रेंड ने पाया है। स्वाभाविक है, ऐसी बात पर या ऐसे जवाब पर हर कोई बौखला जाएगा। उसके बाद से अब तक प्रियंका और करीना को कभी भी एक साथ किसी भी कार्यक्रम के सेट पर या फिल्म में नहीं देखा गया है। नंबर दो, kareena kapoor खान और बिपाशा बासु। करीना और बिपाशा पहली बार अजनबी फिल्म में एक साथ काम किया था। ये फिल्म बिपाशा की डेब्यू फिल्म थी। इस फिल्म इन दोनों अभिनेत्रियों की पहली और आखिरी थी जिसमें दोनों एक साथ बड़े पर्दे पर नजर आई थी। इसके बाद दोनों के बीच में दुश्मनी ने जन्म लिया। इनकी दुश्मनी की शुरुआत तब हुई थी जब बिपाशा ने अपने बयान में ये कह दिया था कि वो इसके बाद करीना के साथ कभी काम नहीं करेंगी। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा था कि ये दोस्त आगे रहे ना रहे। किसी को भी साफ जानकारी नहीं है कि बिपाशा बासु और kareena kapoor एक दूसरे के जानी दुश्मन क्यों बने। बिपाशा ने कई इवेंट्स और मीडिया के सामने जॉन अब्राहम के साथ मिलकर kareena kapoor का काफी मजाक भी बनाया था। इसके बाद अब भी सभी जानते हैं कि बिपाशा बासु को बॉलीवुड में कितना काम मिल रहा है। नंबर तीन, सोनम कपूर और ऐश्वर्या राय। बच्चन परिवार की बहू ऐश्वर्या राय बच्चन और सोनम कपूर भी एक दूसरे के जानी दुश्मनों में से एक हैं। सोनम काफी खुलकर बोलने वालों और कमेंट करने वालों में से एक है। उन्होंने ऐश्वर्या राय बच्चन पर एक कमेंट किया जिसकी वजह से उनकी मुश्किलें काफी बढ़ गई।
उसके बाद ऐश्वर्या लॉरिया की ब्रांड एम्बेसडर बनी तो उन्होंने सोनम कपूर के साथ रेड कारपेट पर चलने से मना कर दिया। उसके बाद भी सोनम कपूर की बेतुकी बातें बंद नहीं हुई। उन्होंने ऐश्वर्या को आंटी कहकर ये साफ कर दिया था कि वो उनके साथ काम करने के लिए बिल्कुल भी बेचैन नहीं है। नंबर चार, कंगना रनौत और deepika padukone. आज के समय की नंबर वन एक्ट्रेस में से एक deepika padukone और कंगना रनौत वाकई में एक दूसरे की जानी दुश्मन बन बैठी हैं। एक अवार्ड फंक्शन के दौरान जब deepika padukone ने एक अवार्ड कंगना रनौत को डेडिकेट किया तो इस पर कंगना बौखला गई, क्योंकि कंगना को लगा कि दीपिका की ये सब एक पीआर एक्टिविटी है, जबकि दीपिका ने अपने मन से ये अवार्ड कंगना को डेडिकेट किया था। कंगना ने इसका काफी गलत मतलब समझा, जिसके बाद दोनों का रिश्ता काफी गड़बड़ा गया। कंगना दीपिका की इतनी बड़ी दुश्मन बन गई कि उन्होंने दीपिका के नाम से बचाव लेटर भी साइन नहीं किया। ये लेटर बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में तब भेजा गया था जब दीपिका की पद्मावत में पद्मावती भूमिका निभाने पर उन्हें काफी धमकियां मिल रही थी। नंबर पाँच, अनुष्का शर्मा और deepika padukone. अनुष्का शर्मा और दीपिका भी एक दूसरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती। किसी भी फंक्शन में ये दोनों एक दूसरे का सामना तक नहीं करती। इन दोनों एक्ट्रेस की लड़ाई का रीजन है लव अफेयर कहा जाता है। जब रणवीर सिंह ने दीपिका के लिए अनुष्का को छोड़ दिया तो इनके बीच दुश्मनी का पेड़ लग गया। उसके बाद रणवीर सिंह ने दीपिका को अपना जीवन साथी बना लिया और अनुष्का विराट कोहली के साथ शादी के बंधन में बंध गई। लेकिन आज भी इन दोनों अभिनेत्रियों के बीच लव अफेयर की टकरार बनी हुई है। नंबर छह, deepika padukone और कटरीना कैफ। deepika padukone और कटरीना कैफ एक दूसरे को देखना बिल्कुल भी पसंद नहीं करती। दीपिका रणबीर कपूर से बेहद प्यार करती थी। कटरीना के साथ फिल्म अजब प्रेम की गजब कहानी में रणबीर कपूर की नजदीकियां कैटरीना से काफी बढ़ गई। उसके बाद रणबीर कपूर ने कटरीना कैफ के लिए दीपिका का दिल तोड़ दिया और उन्हें अकेला छोड़ दिया। तब से आज तक दीपिका और कटरीना एक दूसरे से बेइंतहा नफरत करती हैं। नंबर सात, ईशा देओल, अमृता राव। ईशा देओल और अमृता राव एक समय में एक दूसरे की बहुत अच्छी दोस्त थी। इन्होंने एक साथ प्यारे मोहन फिल्म में काम भी किया था, जिसके बाद इनकी दोस्ती चर्चाएं हुई। लेकिन कुछ समय बाद दोनों के बीच में सब कुछ बदल गया। एक बार अमृता राव ने ईशा देओल को गाली दी थी, जिसकी वजह से ईशा देओल ने अमृता राव में थप्पड़ जड़ दिया था। उसके बाद ही दोनों के बीच दुश्मनी का सिलसिला अब तक चलता आ रहा है। नंबर आठ, रानी मुखर्जी, ऐश्वर्या राय। बॉलीवुड की मशहूर अभिनेत्रियों में से एक ऐश्वर्या राय और रानी मुखर्जी एक समय में बहुत अच्छी दोस्त हुआ करती थी। दोनों कई इवेंट्स में साथ आती और जाती थी, लेकिन दोनों के रिश्ते एक फिल्म के कारण खराब हो गए। फिल्म का नाम है चलते चलते, जिसमें रानी मुखर्जी ने ऐश्वर्या राय को बिना बताए इस फिल्म को साइन कर लिया और मशहूर अभिनेता शाहरुख खान के साथ इस फिल्म को पूरा किया। इसलिए ऐश्वर्या खफा हो गई थी, क्योंकि इस फिल्म की पहली चॉइस ऐश्वर्या राय थी, लेकिन ऐश्वर्या और सलमान के रिश्ते के कारण वो इस फिल्म को नहीं कर पाई।
तो ये है टॉप एट जानी दुश्मन एक्ट्रेस की जोड़ी। आपकी फेवरेट जोड़ी कौन सी है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। शुक्रिया।